नमस्कार में होते वांसू आप देख रहे हैं इस बक्त की बड़ी ख़वर है जमोई की बीज़ेपी की बिधायक स्रेशिक सिंग ने एक ट्विट किया है त्विट के जड़िये उन्होंने लिखा है उसका स्क्रीन पर जो देख रहे हैं वो स्रेशिक सिंग के ओफिसियल महिला निसाने बाज का दर्जा दिया गया है और अगामी विस कप में भारत का परतिनिधित्प करेंगी आपके प्यार और समर्थन के लिए आप सभी का धनेवाद कुलमिला कहें कि स्रेशिक सिंग के लिए बड़ी उपलबधी है वो बीज़ेपी की बिधायक है बिहार के जमुई विधान सभा से और अब वो देश की नंबर वन ट्रैप महिला निसाने बाज बन गई है और अगामी वर्ल कप जो सूटिंग की होने वाला है साल 2022 में के मार्श में उसमें वो भारत का परतिनिधित करेंगी ये जानकारी जो है खुद श्रेशिक सिंग ने अपने ट को वो बिःवार अए तो बिःवार विधान सभा का सतर चल रहा था और उस दाओरान सभी मानिनियों ने स्रेशिसंग का भव भी स्वागत किया था यहां तक कि बिहार के मुख मंत्री नितीज कुमार ने भी एक तरह से कह सकते हैं उनका अभिनन्दन किया था से सिरेशी सिंग के लिए और एक और उपलब दी सिरेशी सिंग के हिस्से में चली गई है वो देश की नंबर वन ट्रैप महिला निसानिवास बन गई है और अगामी सुटिंग वर्लकप में वो देश का परतेनिधीत करेंगी और आपको बता दें कि इसे पहले सिरेशी सिंग ने ग्लासको स्कॉट लाइन रास्टे मंडल खेल 2014 में रजत पदक जीता था इसके बाद आस्ट्रेलिया रास्टे मंडल खेल 2018 में सुटिं बिजेपी के टिकट पर जमुई से सिरेशी सिंग ने चुनाव लड़ा और भाड़ी बहुमत से सिरेशी सिंग जीत कर विधायक बनी सिरेशी सिंग पूर्व केंद्रिय मंत्री दिग्विजय सिंग और बाका की पूर्व सांसत पुतुलकुमारी की बेटी है और लगातार अपने छेतर में भी काम करी और जिस तरीके से सुटिंग यानि कहें कि जिस तरीके से सुटिंग में अपना नाम लगातार रौसन कर रही है देश के साथ-साथ पूरे बिहार का बीजेपी के बिधायक सिरेशी सिंग जो है वो नाम रौसन कर रही है और अब आने वाले वक् झाल